जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और तंदुरुस्त होंगे। तो दोस्तों काफ़ी दिनों से जो है आप लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर spot Round जो है कब स्टार्ट होगा। तो फाइनली गाइज आप लोगों का spot Round जो है ओपन कर दिया गया है। क्या एडमिशन प्रोसेस होने वाला है, हम कैसे अप्लाई करेंगे, वो सारा कुछ जो है आपको मैं प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो बिना स्किप करे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों, क्योंकि ये दोस्तों एडमिशन का आखिरी मौका है आपके पास। इसके बाद जो है एडमिशन क्लोज़ हो जाएंगे, ठीक है। तो बिना स्किप करके अच्छे से जो है इसे समझना है और देखना है, क्योंकि इसके अंदर मैं आपको spot Round का पूरा एडमिशन प्रोसेस बताने वाला हूँ गाइस, ठीक है। और शेड्यूल के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो देखिए जो spot Round का जो शेड्यूल जारी हुआ है वो ये कहा गया है दोस्तों, only verification candidate who have paid registration fee, जिन्होंने भी जो रजिस्टर पेमेंट करी थी या रजिस्ट्रेशन किया था वो जो है इसके लिए एलिजिबल हैं। जिनका भी अभी तक फिफ्थ राउंड तक नेम नहीं आया था वही सिर्फ स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी का अगर फर्स्ट या सेकंड राउंड में आ चुका है नाम और अगर उनको ट्रेड पसंद नहीं आया तो वो spot Round में अप्लाई करेंगे, तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके ऊपर जो है कुछ कार्रवाई हो सकती है, ठीक है। आपकी सीटें भी जो पहले वाली होगी वो भी कैंसिल हो जाएगी। तो ये ओनली उन स्टूडेंट के लिए होता है जिनका अभी तक किसी भी राउंड में नाम नहीं आया है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए क्या यहाँ पर किया गया, registration at admit institute only candidate who have the paid registration fee, ठीक है। 10 तारीख सितंबर से लेकर 12 सितंबर तक जो है आपको एक एडमिशन जो फॉर्म है अभी मैं आपको बताऊंगा और उसको फिल भी करना आपको सिखाऊंगा। उसको फॉर्म को फिल कर कर जो है कल ही आपको जाना है। 12 तारीख तक जो है आप किसी भी आईटीआई के अंदर आप लोग जाकर उसे जमा करा देंगे, ठीक है। जैसे ही आप लोग जमा करा देंगे उस उसके बाद जो है डिस्प्ले ऑफ रैंक जो भी आपके परसेंटेज होगा उसके बेस पर आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, ठीक है। और रैंक रिलीज़ कर दी जाएगी आपको 13 सितंबर को, यानी कि फ्राइडे को। फिर क्या होगा, spot admission procedure at the institute leave, यानी कि आपको 17 और 18 तारीख को ना आपको जो है आपने जितनी भी जो डॉक्यूमेंट होती हैं, ठीक है ना, बेसिक जितने भी आपके डॉक्यूमेंट है वो आपको डॉक्यूमेंट तैयार कर कर जो है लेकर आईटीआई के अंदर जाना होगा, ठीक है। और चेक करना होगा कि आपका उसके अंदर नेम है या नहीं आया है, ठीक है। तो आपको ऐसे पता करना पड़ेगा। तो ये दोस्तों आपका spot Round का प्रोसेस है, तो इसको अच्छे से समझिए और बिना स्किप करके वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ आएगा, क्योंकि अभी और भी चीज़ें समझना है, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको पता चल गया कि spot Round में कैसे पार्टिसिपेट करना है। तो अभी आपको जो है जो फॉर्म फिल करना है वो मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो अप्लाई आप ऐसे ही करेंगे, जितना हो सके जल्दी आप चले जाएंगे और पहले अपनी जो है सीट आप ये देखें कि किस ट्रेड में कितनी सीटें बची है, उसकी भी मैं अभी वीडियो लेकर ज़रूर आऊँगा, ठीक है। तो उसके अंदर मैं आपको बता दूंगा कि किस में कितनी सीटें हैं, तो वो मैं कल मॉर्निंग में ही या आज रात तक ही वो मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा, ताकि आप लोग देख लो अच्छे से। और फिर कल परसों में जो है जाकर ये जो है फॉर्म को फिल करके जो है उसे सबमिट करा दो। उसको सबमिट जैसे करा लोगे फिर रैंक रिलीज़ होगा, उसके बाद फिर अपने डॉक्यूमेंट लेकर जाना है और अगर नेम आता है तो आपका एडमिशन हो जाता है। तो ये प्रोसेस है दोस्तों आपका spot Round का। अब आगे चलते हैं और फॉर्म को फिल करते हैं दोस्तों, ठीक है।
देखिए दोस्तों, ये है आपका spot Round का फॉर्म, ठीक है। तो इसके ऊपर सिंपली आप लोगों ने क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये जो है एक पीडीएफ के रूप में जो है ओपन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये ओपन हो चुका है हमारा, ठीक है। अब देखिए ये जो है आपका फॉर्म है spot Round का, ठीक है। आपको कैसे फिल करना है वो अभी यहाँ पर मैं बता दूँ। देखिए यहाँ पर जो है नेम ऑफ आईटीआई, ठीक है, जिस भी आईटीआई के अंदर आप जा रहे हैं spot Round में पार्टिसिपेट के लिए, ठीक है, उस आईटीआई का यहाँ पर नेम होना चाहिए, ठीक है। अगर आप अरब की सराय में जा रहे हैं या पूसा में जा रहे हैं, पहले तो आप अपनी सीटें देखेंगे कि किस आईटीआई में आपकी सीटें खाली है, किस स्टेट की। अगर आपकी जो मनपसंद ट्रेड है अगर उसमें सीटें खाली हैं तो उस आईटीआई का जो है आप जल्दी जाएंगे, ठीक है। तो जाएंगे और अपना आईटीआई का यहाँ पर नेम आपको फिल करना है, जैसे ए के एस है निज़ामुद्दीन, तो ए के एस निज़ामुद्दीन, ठीक है। यहाँ पर आपने आईटीआई का नेम लिख लिया, यहाँ पर आप अपना लिखना है नेम, कैंडिडेट का नेम लिखना है, ठीक है। और यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नंबर, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है ना दोस्तों, जिससे जो है आप अपना डैशबोर्ड ओपन करते थे, तो वो वाला आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर लिख देना है, ठीक है दोस्तों। अब क्या करना है आपको यहाँ पर रैंक परसेंटेज, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपकी एट्थ रैंक आई थी वो यहाँ पर फिल करना है, जो आपकी टेंथ रैंक आई थी, ठीक है, वो यहाँ पर टेंथ रैंक आपको फिल करना है। आपको ये कहाँ मिलेगा, कैंडिडेट प्रोफाइल वाले सेक्शन में आपको ये रैंक मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है, ठीक है। इतना करने के बाद आइए और नीचे आते हैं और यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपके पेरेंट्स से अपना सिग्नेचर करवा लेंगे और यहाँ पर आप अपना खुद सिग्नेचर करेंगे। और ये जिस भी दिन जा रहे हैं, यानी कल जा रहे हैं, तो कल की यहाँ पर डेट आपको यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। आगे देखते हैं, इसको आपको कुछ नहीं करना है, ये सिर्फ फॉर ऑफिस ओनली है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यूज़ सिर्फ ऑफिस वाले कर सकते हैं। अब यहाँ पर नीचे आए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है। यहाँ पर कैटेगरी, अगर आप एससी हैं, एसटी, ओबीसी से हैं तो यहाँ पर आपको कैटेगरी अपना डालना, अगर जनरल हैं तो यहाँ पर जनरल लिख दें, ठीक है। हैव द रैंक कितनी आई है वो यहाँ पर लिखें, आपकी परसेंटेज क्या थी टेंथ में वो यहाँ पर लिख दें, ठीक है ना। यहाँ पर इन अ क्वालिफाई एग्जामिनेशन जो है अपनी एट्थ, ठीक है, आपने जो है किस सेशन में जो है अपनी टेंथ पास आउट किए हैं, यानी 2000 आपने 24 में किया है तो यहाँ पर 2024 लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पर फॉर्म को फिल करना है। Name of signature of receive of official with date and stamp, ठीक है, ये आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, ये आपको वही करेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपको फॉर्म को फिल करना है। आज ही इस फॉर्म को फिल कर ले। और पहले तो इसको क्या करना है, आपको कैफ़े वाले के पास जाएंगे और इसका प्रिंट आउट निकलवा लेंगे, ठीक है। जैसे आप लोग प्रिंट आउट निकलवा कर इसको फॉर्म को अच्छी तरीके से फिल करना है, मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दिया फॉर्म को फिल करना, ठीक है। काफ़ी इजी है इस फॉर्म को फिल करना। फॉर्म को फिल करके कल किसी भी हालत में दोस्तों चले जाओ, अगर नहीं जाओगे, जितनी जल्दी जाओगे उतना ही जल्दी आपका नेम आने के चांस होगा, ठीक है। तो जितना हो सके उतना जल्दी जो है आप लोग चले जाइए और इसे सबमिट करा लीजिए। जैसे ही आप लोग सबमिट करा लेंगे तो तेरह तारीख को जो है रैंक आएगी आपकी, ठीक है।
उसके बाद जो है सत्रह और अट्ठारह तारीख को जो है आप दो दिन का आपको समय मिलेगा, आपको जिस भी आईटीआई के अंदर आपने ये फॉर्म फिल किया है ना उसके अंदर जा सकते हैं और अपना जो अगर नेम होगा, अगर आपका रैंक अगर नेम आएगा तो आपका जो है एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको रैंक कैसे चेक करेंगे, जैसे आपने याद रखिए जो आपकी मेरिट लिस्ट बनी थी, जैसे कि सौ परसेंट वालों का first rank first merit list में नेम आ गया था ना। अब इसके अंदर आपकी जो रैंक बनेगी, जो मेरिट लिस्ट जिसके सबसे ज़्यादा परसेंटेज होंगे ना उसके पहले नाम आएगा, फिर उसके ऐसे अगर जैसे किसी में अगर फाइव सीट बची हैं तो फाइव सीट के लिए अगर दस बच्चे होते हैं तो इसमें जिसके भी हाई नंबर आएंगे ना तो उसको ही मिलेगा सीटें, ठीक है। ऐसे करके आपकी सीटें फाइव जो है मिल जाएगी फाइव बच्चों को, ठीक है। तो ये एक एग्जांपल के थ्रू आपको मैंने समझाने की कोशिश किया है दोस्तों। और दोस्तों एक चीज़ और है दोस्तों, वो मैं ये बताना चाह रहा हूँ दोस्तों कि आपकी रैंक तो ऐसे बनी जाएगी, ठीक है। और मैं ये कह रहा हूँ कि जितनी हो सके जल्दी अपनी जो है ये फॉर्म को फिल करके सबमिट करा लेना है और फिर उसके बाद सत्रह अठारह तारीख को आपको डॉक्यूमेंट लेकर जानी है। उससे पहले अभी रैंक रिलीज़ होगा, ठीक है। एक बार और आपकी रैंक रिलीज़ होगा दोस्तों, उसके अंदर फिर आपको चेकआउट करना है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों, ठीक है।